हेलो स्टूडेंट, हम आज से जो है एक सीरीज शुरू कर रहे हैं वीडियो की, detailed description of MCQ, detailed analysis of MCQ, detailed वर्णन करेंगे हम एमसीक्यू का, उसके एमसीक्यू के दूसरे वाले ऑप्शन क्या है या उसी टॉपिक के रिलेटेड जो है डिटेल बात करेंगे जो जो एमसीक्यू में। इसमें दो फायदे होंगे आपके, एक तो आप कहीं आ जा रहे हो उस दौरान अगर आप पढ़ नहीं पा रहे हो या बहुत सारी चीजें पढ़ के बोर हो गए हो, ठीक है, तो ये आप वीडियो जो है वो देख सकते हो। तो हम सारी जो है ये बुक जो है वो GLOBAL AYURVEDA की है, जो नॉर्थ इंडिया में गोविंद पारिक उस, अब इसने रिप्लेस कर दी है, तो उससे अच्छे एमसीक्यू इसमें है। क्या-क्या गलतियां वो भी हम पता करते रहेंगे साथ-साथ, और क्या-क्या जो है वो आंसर है, और एमसीक्यू के जो ऑप्शन है उसके भी दूसरे क्या आंसर हैं, वो सब चीजें हम इसमें जानेंगे, डिटेल में हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं, चलो। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है वाग्भट के अनुसार पित्त दोष का मुख्य स्थान क्या है। तो आंसर तो सबको पता है, नाभि है पित्त दोष का वाग्भट के अनुसार, लेकिन बाकी वाले जो आचार्य हैं उन्होंने क्या माना है यही हम लोग इसमें डिटेल एनालिसिस पढ़ेंगे। तो हम एक टेबल से याद करते हैं, चरक, सुश्रुत और वाग्भट, ठीक है। वात, पित्त और कफ ये मैंने लिख दिया है। अब आचार्य चरक ने वात का स्थान जो है वो पक्वाशय माना है, और पित्त का स्थान जो है वो आमाशय माना है, और कफ का स्थान जो है वो उरह प्रदेश, वक्ष प्रदेश माना है। सुश्रुत ने पक्वाधान, पित्त का स्थान पक्वाशय और आमाशय के मध्य, पक्वाशय और आमाशय के मध्य, और जो कफ का स्थान है वो आमाशय माना आचार्य सुश्रुत ने। फिर वाग्भट आचार्य आए, उन्होंने जो है वो वात का स्थान वही जो सुश्रुत पक्वाधान, पक्वाशय भी बोल सकते हैं, ठीक है। पित्त का स्थान जो है वो उन्होंने नाभि माना है, जो यही क्वेश्चन पूछा गया था, और कफ का स्थान उरह प्रदेश माना है। अब ऐसे ही जो है काश्यप ने है वात और पित्त का स्थान सेम माना है, लेकिन जो कफ का स्थान है वो हृदय माना है, कफ का स्थान जो है वो हृदय माना है, ठीक है। एक आता है कि काश्यप ने वात का स्थान अस्थि मज्जा माना है, ठीक है, वो अस्थि मज्जा ठीक है, वात का स्थान उन्होंने अस्थि और मज्जा भी माना है, लेकिन अगर मुख्य स्थान मानेंगे काश्यप के अनुसार वात का प्रमुख स्थान क्या है, ठीक है, तो वो पक्वाशय ही आंसर लगता है, पक्वाशय ही बुक्स में दिया गया। अस्थि मज्जा वात का स्थान है, लेकिन प्रमुख या मुख्य स्थान जो है वो पक्वाशय ही है काश्यप का भी, ठीक है। तो ये पहले क्वेश्चन की जो है, अब नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग।
अब जो है नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है वो है सुश्रुत अनुसार सभी अवस्थाएं अगर एक जैसी हों, सुश्रुत ने कहा अगर सभी अवस्थाएं एक जैसी हैं तो मांस सार और मेद सार व्यक्ति इसकी आयु प्रधान ज्यादा होती है। आचार्य सुश्रुत जब सारों का वर्णन करते हैं तो वो सबसे पहले सत्वसार का वर्णन करते हैं, सत्वसार के बाद शुक्र सार का वर्णन करते हैं, वो ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में वर्णन करते आते हैं। और वो कहते हैं कि पूर्व पूर्व वाला जो है वो ज्यादा आयु वाला होगा, तो इसलिए इसका आंसर जो है वो मेदसार प्रधान आयु जो है आंसर लग जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखोगे रोम कूपों का स्रोतस में समावेश किस आचार्य ने किया, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, गाइड का क्वेश्चन है, एज it is. Kashyap ने एक जगह वर्णन किया है रोम कूपों का, रोमकूप स्रोतस बोल दिया है तो काश्यप आंसर लग जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखोगे धमनी शैथिल्य, ठीक है, धमनी शैथिल्य इसको पढ़ते हैं। देखो धमनी शैथिल्य लक्षण किस धातु क्षय में दिखाई देता है, ठीक है, हम लोगों को याद भी कराते हैं जब क्लास वाली कोचिंग देते हैं कि धमनियां जो है वो मसल्स में रहती है क्योंकि धमनियों में ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, ऐसे सब याद रखने के लिए बोलते हैं। तो वो मांस में है, तो यानी मांस क्षय का लक्षण है। अब जो है उसके बाद और क्या-क्या लक्षण आते हैं इसमें, जैसे शैथिल्य है तो एक सिरा शैथिल्य पूछा जाता है, ठीक है, सिरा शैथिल्य पूछा जाता है कि सिरा शैथिल्य ये लक्षण किसमें है, ठीक है, तो सिराओं हमेशा रक्त में बहती है तो इस ये रक्त क्षय का लक्षण है, सिराओं में हमेशा रक्त बहता है, ठीक है। उसके बाद जो है एक क्वेश्चन आता है जो है वो है संधि शून्यता या संधि शैथिल्य। तो संधि शून्यता संधियों में हमेशा मेद रहता है, तो संधि शून्यता जो लक्षण है, संधि शून्यता, ठीक है, तो संधि शून्यता लक्षण जो है वो मेद क्षय का है, मेद क्षय का है, ठीक है। एक लक्षण आता है अस्थि शून्यता, इसी से रिलेटेड हम लोग पढ़ रहे हैं अस्थि शून्यता, ठीक है। अस्थि शून्यता जो है वो मज्जा क्षय का लक्षण है। तो मेद क्षय इधर ऑप्शन में आया था तो उसमें हमने पढ़ लिया, रक्त क्षय आया था तो उसमें सिरा शैथिल्य, मज्जा क्षय आया था उसमें अस्थि शैथिल्य, क्योंकि अस्थियों में मज्जा रहती है, बोन में मज्जा रहती है, रेड बोन मैरो जैसे कोरिलेट करते हैं ना हम फर्स्ट ईयर में, हालांकि होता नहीं है लेकिन कोरिलेट करके हम लोग ऐसे ही पढ़ते हैं, ठीक है। और सिराओं में हमेशा रक्त बहेगा तो सिरा शैथिल्य रक्त क्षय और जो है आ, हमने बता दिया है। बाकी वाले जो इनसे रिलेटेड वाली चीजें थी वो हमको डिटेल में याद हो गई है। उसके बाद देखेंगे ओज, लिखा कि ओज संबंधी असत्य पर्याय है, यानी ओज के बारे में ये कौन सी चीजें असत्य है। तो ओज के बारे में हमने श्लोक पढ़ा है सर्पी वर्ण, पहले लिख लेंगे जो हमें याद है, ठीक है, उसके बाद देखेंगे सर्पी वर्ण मधुरसम लाजगंध पर जायते, ठीक है, लाजगंध पर जायते। ये ओज के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है चरक में, तो अब इसमें से देख लेंगे क्योंकि ऑप्शन में वही है सत्य है कि ओज का वर्ण सर्पीवत होता है, ठीक है, लिखा है ये बात। ओज का गंध मधुवत होता है, नहीं गंध मधुवत नहीं होता, गंध लाजावत होती है, तो बी वाला ऑप्शन जो है वो गलत है, ठीक है। रस मधु रस होता है, मधुरस जैसा, और जो है लाजावत गंध होती है, तो गंध मधुवत तो नहीं होती, तो बी जो है ऑप्शन आ जाएगा। सूची पर्याय है, हम लोगों ने पढ़ा, हालांकि ये सूची गलत है, इसमें ऐसी सूची आनी चाहिए, ये सूची जो है वो अग्नि का पर्याय है, ठीक है। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन का मतलब है कि जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, आयुर्वेद में ऐसा तो आता नहीं है, ठीक है, तो ये वो क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे हम, इसके बाद दिया गया है this fibre type of susceptible for the anaesthesia, ठीक है, तो ये टाइप दिए गए हैं फाइबर के, तो इसका थोड़ा सा डिटेल में मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपने नर्व फाइबर की क्लासिफिकेशन पढ़ी होगी फिजियोलॉजी में, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ नर्व फाइबर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, नहीं पढ़ा होगा तो मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। हम जो क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, जैसे सेमुलिंगम वाली बुक पढ़ते हैं सब लोग, उसमें क्लासिफिकेशन दी हुई है नर्व फाइबर की, ठीक है। उसमें क्या कहा है, एक जो है साइंटिस्ट है, ठीक है, जिसका नाम जो है वो लैंगर है, ई और आर साइलेंट रखते हैं हम लोग, लैंगर बोलते हैं, ठीक है, अरलैंगर भी बोल देते हैं कई लोग, ठीक है, अरलैंगर। और जो है गैसर एक साइंटिस्ट है, इन्होंने जो है एक क्लासिफिकेशन दी, इन्होंने जो है एक क्लासिफिकेशन दी नर्व फाइबर की, ठीक है। उन्होंने क्लासिफिकेशन दी कि नर्व फाइबर जो है rate of conduction of impulse, rate of conduction से, ठीक है, रेट ऑफ जो है कंडक्शन, इनसे जो है इन्होंने डिवाइड किया ए बी सी को, A B C, A B C type के, ठीक है। ये डिपेंड किस पे करता है, ये डिवाइडेशन किस पे बेस है, रेट ऑफ कंडक्शन पे, ठीक है। तो ए बी सी फाइबर हो गए, ए फाइबर फोर टाइप्स के होते हैं, ठीक है, जिसमें A alpha, A beta, A beta, A gamma और ए डेल्टा, ए डेल्टा, ये चार फाइबर होते हैं, और फिर बी और सी, ये फाइबर है। अब क्या है कि जो ए अल्फा फाइबर है उसमें जो कंडक्शन की जो वेलोसिटी है वो सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। इसमें जो है होती है लगभग 70 से 120 जो है वो मीटर पर सेकेंड, पर सेकेंड। वो सबसे कम किसमें होती है, सी वाले में होती है, इसमें होती है 0.5 टू टू। अब क्या है एनेस्थीसिया वाला क्वेश्चन है, ठीक है। एनेस्थीसिया में क्या होता है, हालाँकि ये जो सी फाइबर है ये, ये एक तो सिंपैथिक होते हैं और पोस्ट गैंग्लियोनिक होते हैं। क्या होता है कि जो एनेस्थीसिया होता है वो कंडक्शन को रोकता है ताकि पेन हमको ना हो या पेन जो है वो ट्रांसफर ना हो ना उसको, ठीक है। वो पेन सेंसिटिव है, पेन को रोकता है। और ये सी वाले जो है वो सबसे ज्यादा कम कंडक्शन करते हैं क्योंकि इनमें माइलेशन है, ठीक है। ये सबसे ज्यादा कम जो है वो एक से दूसरे वाले में जो है वो करंट जो है या नर्व की जो कंडक्शन है वो सबसे कम करते हैं। तो इसलिए आंसर जो है जो ससेप्टिबल है उसके लिए वो सी वाले नर्व फाइबर है जो एनेस्थीसिया के लिए, क्योंकि इनकी जो कंडक्शन है, रेट ऑफ कंडक्शन है वो सबसे कम है, ठीक है। तो दो तीन चीजें पता चल गई हमको, ठीक है। अभी इसमें एक दो चीजें और बता देता हूं मैं आपको, जैसे कि जो एल ए बीटा जो नर्व फाइबर है, जो ए बीटा नर्व फाइबर है ये टच के लिए और प्रेशर के लिए काम आते हैं, ठीक है, टच और प्रेशर। और जो इसमें डेल्टा है वो पेन और टेम्परेचर के लिए, पेन और टेम्परेचर के लिए, ठीक है। ये बी वाले जो है ये ऑटोनोमिक है, ठीक है, ऑटोनोमिक नर्व फाइबर प्रीगैंग्लियन, प्रीगैंग्लियोनिक, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में, नर्व के बारे में हम लोगों को पता चल गया कितने प्रकार की होती है, कौन कौन सी क्या क्या करती है, ठीक है। ये नर्व फाइबर के बारे में था, तो हमारा आंसर सी लग जाएगा इसमें, जो ससेप्टिबल है एनेस्थीसिया के लिए, ठीक है। तो ये रिवीजन करने के लिए है, बस एक दो चीज इसमें हमको पता होनी चाहिए, ठीक है, कि कितने, अब कम से कम ये तो पता चल गया कि कितने टाइप के होते हैं और किस साइंटिस्ट ने इनको डिवीजन दी है नर्व फाइबर को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट, अच्छा ओज पे और बता देते हैं आपको, ओज वाला जो क्वेश्चन है। अब यहाँ तो जो है हमने चरक का लिया था, चरक के साथ साथ हम ढलहन बता देते हैं। डलहन क्या कहते हैं, ठीक है। डलहन जो कहते हैं वो ओज को कहते हैं कि भाई ओज जो है वो श्वेत होता है, तेल या तेल और छोद्र वर्ण का, ठीक है। जो केचित के मत से सुश्रुत में आया वो डलहन ने बोल दिया है। चक्रपाणि ने केवल श्वेत माना है, ठीक है, ओज का कलर की बिल्कुल श्वेत होता है। काश्यप जो है ओज के कलर को अवशाय, अवशाय जैसे ओस वाला होता है, रक्त पित्तम उन्होंने लिखा है, अवशाय रक्त पित्तम, ठीक है, अवशाय और रक्त पित्तम, ये काश्यप ने लिखा ओज के लिए, ठीक है। अब हम चलते हैं अभी नेक्स्ट, अपना next question, question number eight. Question number eight में क्या है, शक्ति रूप द्रव्य है। शक्ति, अब थोड़ा सा सोचने की बात है कि केवल दोष ऐसा है जो इनको सबको दूषित करने की शक्ति रखता है, ठीक है। कॉमन सेंस से थोड़ा सा आंसर निकल जाएगा, आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं कि दोष ऐसा है जो धातुओं को, उपधातुओं को और मल को, इन सबको दूषित कर सकता है। हालाँकि मल तो खुद ही एक किस्म से दोषी होते हैं, लेकिन इसमें शक्ति है सबको दूषित करने की, ठीक है। तो शक्ति रूप द्रव्य जो है वो आपका लग जाएगा कि दोष जो है वो शक्ति रूप द्रव्य है। शरीर, इंद्रिय, सत्व और आत्मा के संयोग को कहते हैं, ठीक है। अब ये है जो श्लोक की हिंदी करके लिखा है, ठीक है, जो श्लोक होता है उसकी हिंदी करके लिखी हुई है। हम श्लोक पढ़ते हैं चरक सूत्र एक, चरक सूत्र एक के जो है वो किसमें, 42 नंबर श्लोक में, चरक सूत्र एक 42 नंबर श्लोक हम लोगों ने पढ़ा है। क्या पढ़ा है उसमें? उसमें पढ़ा है शरीर, इंद्रिय, सत्व, आत्मा संयोगे धारी जीवितम, ठीक है। तो उन्होंने उसको हिंदी में लिखा, हम उसको पूरा कर देते हैं तो लिख देते हैं हम इसको शरीर, इंद्रिय, सत्व, शरीर, इंद्रिय, सत्व, शरीर, इंद्रिय, सत्व, आत्मा संयोग धारी जीवितम, धारी जीवितम, धारी जीवितम, नित्यग, नित्यग अनुबंध, नित्यग अनुबंध पर्याय आयु उच्यते, पर्याय आयु उच्यते, ठीक है, उच्यते। ये श्लोक दिया गया है, ये श्लोक है चरक सूत्र एक बटे बयालीस, ठीक है। तो वही वो पूछ रहा है, तो सीधा सा आंसर डी लग जाएगा कि भाई क्या है ये, जीवित और नित्य दोष के पर्याय दिए गए हैं आयु के, वो वही यहाँ लिख दिया है, सेम टू सेम चीजें, उससे अलग तो कुछ लिखा नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्या है। वो पूछ रहा है कि नॉर्मल जो है वो स्पर्म काउंट कितनी होती है, उसके बारे में वो पूछ रहा है, ठीक है। नॉर्मल स्पर्म काउंट जो है कितनी होती है, इससे पहले दो तीन चीजें और जान लेते हैं हम लोग, ठीक है। दो तीन चीजें जो है और जान लेते हैं कि क्या है। इसकी जगह वो पूछ ले कि वॉल्यूम कितना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले लोअर लिमिट में जानेंगे हम सारी चीजें कि कम से कम से कम कितनी होती है, ये तो हमें पता चले, ठीक है। तो लोअर लिमिट, लोअर लिमिट देखेंगे कि कितनी होती है, ठीक है। तो लोअर लिमिट के हिसाब से अगर वॉल्यूम अगर पूछा जाए कि भाई लोअर लिमिट की कितनी वॉल्यूम होती है, ठीक है, तो लोअर लिमिट में वॉल्यूम आएगी आपकी जो है 1.5 एम एल, अगर वॉल्यूम आपसे पूछे तो 1.5 ml। अगर पीएच पूछे तो मोर देन या इक्वल टू 7.2 ये पीएच होगी। अगर वाइटलिटी पूछे इसमें कि कितने जीवित रहते तो कम से कम मिनिमम फोर फिफ्टी टू परसेंट होनी चाहिए। मिनिमम जो है वो कितनी होनी चाहिए? 52%। अगर पूछे काउंट कितना होना चाहिए तो 60 से, ये थोड़ा वेरी करती है वैल्यू, लेकिन नियर बाई यही है 60 टू 150 मिलियन पर एमएल। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्वेस ह्यूमर। ठीक है, अब ये, अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, थोड़ी सी फिजियोलॉजी, जो नॉर्मल फिजियोलॉजी ट्वेल्थ वाले भी कम से कम हमको पता। तो पहली बात, ये रिलीज कहाँ से होता है? तो सिलरी बॉडी से होता है। ठीक है, वही, वहीं से ये निकलता है सिलरी बॉडी से। करता क्या है? एंटीरियर चैम्बर में रहता, करता क्या है? इसका एक तो 98% वाटर है इसमें। ठीक है, 98% जो है वो वाटर है। ठीक है, 98% वाटर। फंक्शन क्या है? आईओपी, इंट्राओकुलर प्रेशर मेंटेन करता है। ठीक है, इंट्राओकुलर प्रेशर जो है वो मेंटेन करता है। कितना होता है इंट्राओकुलर प्रेशर? तो 15 M M of H G normal जो है इंट्राओकुलर प्रेशर ये होता है। क्लिनिकल कंडीशन क्या होती है? ग्लूकोमा होती है, कि जब ये आईओपी बढ़ जाता है तो उस, उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? ग्लूकोमा। ये जो है इसके बारे में थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन थी। अब कह रहा है कि इसके बारे में सत्य क्या है? एक्वेस ह्यूमर कुछ चीजें दी है। प्रेशर इतना बिल्कुल नहीं होता, प्रेशर इंक्रीज इन कैटरेक्ट नहीं, ग्लूकोमा में इंक्रीज होता है, तो दो चीजें तो गलत हो गई, तो डी ऑप्शन तो वैसे नहीं लगेगा। तो पहला ऑप्शन है, ठीक है, क्योंकि ये, ये जब भी बनता है, ठीक है, completely renewed in every whole, उतना एक्चुअली ये क्या है कि कंसिस्टेंटली बनता रहता है और कंसिस्टेंटली अब्जॉर्ब होता रहता है। ठीक है, तो नियरेस्ट बाई जो ऑप्शन है वो ए ऑप्शन हमारा जो है वो चला जाएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट दिया अवष्टंभन कार्य। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, अस्थि का भी है वो भी, रक्त पुरुष भी और दंड धारण का भी। सारंगधर ने शायद पेशी के लिए भी एक ऐसे ही शब्द यूज किया है। ठीक है, ट्राइसोमी ऑफ 21 क्रोमोसोम कोजी, ये तो ट्वेल्थ नहीं, ये तो हमको मुझे लगता है टेंथ में पढ़ाया जाता होगा। ठीक है, उसको बोलते हैं डाउन सिंड्रोम। अब बाकी वाले सिंड्रोम क्या है? ठीक है, तो एडवर्ड सिंड्रोम है, ये एटीन्थ क्रोमोसोम की जो है ट्राइसोमी है। ठीक है, एटीन्थ जो क्रोमोसोम है उसकी ट्राइसोमी है। अब नेक्स्ट है पाटाउ सिंड्रोम। ठीक है, वो तेरहवें वाले जो है उसकी जो है वो ट्राइसोमी है, और ये ट्राइसोमी नहीं, ये एक्स जीरो। टर्नर सिंड्रोम पता है, इतनी बार हम लोग पढ़ के, डाउन और टर्नर तो इतना होता है कि भाई इतनी बार पढ़ के आए हुए होते तो ये तो याद ही रहते हैं।
अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इस आर्तव विकृति में योनि वेदना लक्षण होता है, ये पूछा गया है, ठीक है, कि भाई इस आर्तव विकृति में योनि वेदना लक्षण होता है। अब इसमें आर्तव क्षय, आर्तव वृद्धि और आर्तव विद लक्षण तीनों हमको पता होना चाहिए, तब जाके हमारा जो है क्वेश्चन निकलेगा। डिटेल बता देता हूं मैं आप लोगों को, तीनों आपको याद होंगे, अगर नहीं याद है तो ठीक है। तो सुश्रुत सूत्र पंद्रह में आर्तव क्षय के लक्षण दिए, सुश्रुत सूत्र पंद्रह में आर्तव क्षय के लक्षण दिए हैं, उनमें उसमें दिया है, उसमें लिखा है यथोचित काला दर्शन अलपता व योनि वेदना, यानी दर्शन अलपता जो हमारे काम की बात है वही लिख लेते हैं, व योनि वेदना। तो योनि वेदना कहाँ हुई? आर्तव क्षय में हुई, ठीक है, तो हमारा आंसर तो निकल गया। लेकिन आर्तव वृद्धि में क्या होता है वो देख लेते हैं। आर्तव वृद्धि में जो है हमने पढ़ा है अंगमर्द, ठीक है, अंगमर्द होता है अति परवर्ती और दुर्गंधता, अति परवर्ती आर्तव की और दुर्गंधम, ठीक है, और दुर्गंधम ये होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये है कि आर्तव विद लक्षण। तो इसका निमोनिक हम आर्तव स्रोतस के विद होने पे क्या लक्षण है, हम तो निमोनिक्स याद करते हैं, हम लोग बीएमएस लिखते हैं, ठीक है, बीएमएस लिखते लड़कियों बीएमएस में आर्तव विद हो जाता है, ठीक है, क्योंकि मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, ऐसा करके हम लोग याद करते हैं। तो इसमें बंधता, तो पहला जो लक्षण है आर्तविद की उसमें लक्षण में बंधता आती है। दूसरे में जो है बंधता के बाद आर्तव नाश होता है, ठीक है, आर्तव नाश। और तीसरा जो है वो खुद ही बता रहा है मैथुन ऐसे ही सुनत्वा, ये तीन लक्षण होते हैं, ठीक है, मैथुन ऐसे ही सुनत्वा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे, if the plasma volume of a person is 360 ml। अब मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग जहां पढ़ते हैं 60% जो है, क्योंकि 40% तो इन्होंने वैल्यू दे दी, तो बचा 60% कि plasma volume of person three thirty six hundred M L, ठीक है, ये 60% होता है। अब ऑप्शन में से देखो कि ये किसका 60% जा रहा है, तो अगर हम जो है वो सिक्स थाउजेंड, छह हजार एम एल का 60% करें तो हमारा जो है जा रहा है टोटल जो है प्लाज्मा वॉल्यूम, तो टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना हो गया, छह हजार एम एल हो गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सोलवा नंबर जो क्वेश्चन है इसको सोल्व करते हैं। देखो सोलह नंबर जो क्वेश्चन है इसको सोल्व करते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कह रहे हैं कि चरक और सुश्रुत और वाग्भट के अनुसार विशद गुण क्रमशः इन दोषों का है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब इसमें दो ऑप्शन क्वेश्चन ये गलत है, गलत क्वेश्चन कैसे है वो मैं बता देता हूँ कि दो ऑप्शन तो इन्होंने बिल्कुल सेम दिए हुए। ए ऑप्शन देखोगे आप, डी ऑप्शन देखोगे तो बिल्कुल सेम ऑप्शन है, ए भी और डी भी, ठीक है। ए भी क्वेश्चन है और डी भी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सेम है, तो ये हो नहीं सकता। तो मैं वैसे बता देता हूं आपको जनरल नॉलेज के लिए कि कैसे कैसे इसको ठीक करके। तो सुश्रुत सूत्र, चरक सूत्र एक में 59 नंबर श्लोक वात के गुण दिए गए हैं, उसमें लिखा है रुक्ष शीतो लघु सूक्ष्म चलो अत विशुद्ध खर है। तो विशुद्ध गुण जो है तो वहाँ आ गया एक तो आचार्य चरक सूत्र एक में विशुद्ध गुण वात के गुणों में वर्णन किया है, ठीक है। सुश्रुत सूत्र में जो है जब पित्त के वर्णन कर रहे हैं, सुश्रुत सूत्र 42 के सातवें नंबर श्लोक में जब पित्त का वर्णन कर रहे हैं तो वो लिखते हैं कि पित्त का वर्णन करते समय क्या लिखते हैं, मैं इधर लिख देता हूं, ओषणम की उष्ण होता है, तैक्षणम तीक्ष्ण होता है, रोक्षम लाघवम लघु होता है, वैषद्य गुण लक्षणम, वैषद्य गुण लक्षणम। तो ये विशद वाला गुण सुश्रुत ने बताया पित्त का, पित्त में भी आज जब पित्त का गुण का वर्णन कर रहे हैं, लक्षणम पित्तम, इसके बाद श्लोक अगर पूरा करना चाहो तो आप, ठीक है, लक्षणम पित्तम, ये पित्त के लक्षण है। तो विशुद्धता उधर भी आई हुई है। तो मैं मान सकता हूं कि भाई चरक ने वात में कहा, सुश्रुत ने पित्त में कहा, कफ का तो हो ही नहीं सकता लक्षण, न तो वाग्भट ने कहा कफ के बारे में, तो इसलिए क्वेश्चन गलत है, तो हम छोड़ देते हैं इसको इधर ही। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, लिखा कि पित्त के तिक्त रस का वर्णन इस आचार्य ने किया, ठीक है। तिक्त रस जनरली हम लोग पित्त का रस जो है वो कटु मानते हैं, विदग्ध होने पे जो है अमल मानते हैं, लेकिन तिक्त रस एक्चुअली सारंगधर जो आचार्य है उन्होंने अपने जो जब पित्त के गुण लिख रहे थे, सारंगधर पूर्व खंड एक में, सारंगधर पूर्व खंड एक के 29 नंबर श्लोक में वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कटु है पहला, तिक्तम रसम, कटु, उसके बाद लिखा उन्होंने कटु के बाद तिक्त, ठीक है, कटु के बाद जो है वो लिखा तिक्त, कटु के बाद तिक्त, वो कहते हैं कि भाई कटु तिक्त रसम गेयम, कटु तिक्त रसम गेयम विदग्धम च अमलम वर्ज, ठीक है, विदग्धम च अमलता, ठीक है। तो कटु और तिक्त यानी तिक्त रस जो है वो पित्त के गुणों में आचार्य सारंगधर ने जो है इसका वर्णन किया है, ठीक है। कटु तिक्तम रसम, कटु तिक्तम रसम गेयम विगेयम, रसम गेयम विदग्धम च अमलम, विदग्धम च अमलम, ये जो है वो सारंगधर ने कहा पूर्वखंड पहले चैप्टर में ही, ठीक है। उसके बाद रज, रज दोष सत्व रज तम, रज हमेशा जो है वो प्रवर्तक होता है, सत्व हमेशा प्रकाशक होता है, रज हमेशा आवरण वाला होता है। योग भाई तो इसमें है ही नहीं, तो रज का पूछ रखा है तो रज हमेशा, क्योंकि तम तो चल ही नहीं सकता, वो उसको चलाने के लिए रज की जरूरत पड़ती है। अब श्लोक नंबर 19 देखेंगे।
ठीक है, श्लोक नंबर 19 देखेंगे तो 19 देखेंगे तो श्लोक नंबर 19 में क्या है, अवधूतो अग्नि। अवधूतो होता है कि जैसे कि हम हवा मारते हैं, ठीक है, हवा हवा ब्लो करते हैं तो अग्नि बढ़ती है। तो अवधूतो अग्नि किसका कार्य हुआ? अब इसमें से तो एक ही वायु है जो ऐसा काम करती है, समान वायु, इसमें तो सोचने की जरूरत है ना, इसमें दूसरों को वर्णन करने की मुझे जरूरत है। वेग उदीरण और वेग धारण, इनसे किस इस वायु का प्रकोप होता है? देखो वायु का प्रकोप तो लिखा है आचार्यों ने, ठीक है, किसी टीकाकार ने लिखा होगा वो अलग बात है, ठीक है, जनरली लोग प्राण आंसर लगा देते, गाइड वालों ने भी प्राण लगाया हुआ, लेकिन उद्वेग उदीरण और धारण से कौन सा दोष कुपित होता है ये तो बात है, ठीक है। तो जनरली अब उन्होंने ज्यादा देखा होगा कि भाई कौन सी बात है, तो प्राण वायु का इन्वॉल्वमेंट रहा होगा, तो ये आंसर जो है वो लगता है। इसके बाद कफ प्रकृति में उपचित परिपूर्ण गात्रत्व, ठीक है, उपचित परिपूर्ण गात्रत्व ये किसका लक्षण है? अब ये प्रकृति वर्णन दस, दसवीं परीक्षा भाव है विमान आठ में, तब जब प्रकृति का वर्णन कर रहे हैं उधर इन सभी चीजों का चार सारे जो कफ के गुण हैं उन उनसे शरीर में क्या क्या भाव उत्पन्न होते हैं उनका वर्णन किया है। तो हम देखेंगे तो आंसर जो है वो सांधर जाएगा, क्योंकि सांधर में लिखा आचार्य ने कि सांधर में क्या होता है, यही उपचित परिपूर्ण गात्र सर्वंगा, ठीक है, उपचित परिपूर्ण गात्र सर्वंगा, ये सारे अंग और गात्र जो उपचित होंगे, ठीक है, ये सांधर का है। मंद का गुण क्या है? तो मंद का गुण है मंद चेष्टा, सारे वाले पूरे करेंगे ना, मंद चेष्टा व्यवहारा, मंद चेष्टा और सारी चीजें जो है व्यवहार उसका मंद रहेगा, सब चीजें मंद रहेगी, ठीक है। सार का क्या लक्षण मिलेगा? सहतम स्थिता शरीरा, सहतम स्थिता शरीरा, ठीक है, सहतम स्थिता शरीरा, शरीरा लिख देता हूं मैं, मैं ठीक है, शरीरा, ये जो है सार का रहेगा। स्तिमित का क्या रहेगा? ठीक है, स्तिमित्य का ऐसी ऐसी घर आरंभ क्षोभ विकारा, ऐसे करके कुछ लिखा, ऐसी घर आरंभ क्षोभ विकारा, ठीक है, कि कोई भी काम शीघ्र नहीं आरंभ करेगा, कोई क्षोभ नहीं होगा, ठीक है, इतनी जल्दी ना कोई विकार होगा, ठीक है, इस स्थैमित्य का लक्षण है, ठीक है। तो ये जो गुण है उन्होंने कफ, कफ में मृदु का वर्णन किया है, जिसमें लिखा है दृष्टि सुख सुकुमार अवदात का तथा, तो सभी का उन्होंने वर्णन किया, हम लोग टेबल बना के याद भी करते लिखवाते भी हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये फिजियोलॉजी का क्वेश्चन है, एंड देखो क्या कहते हैं, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। जनरली अब इसको एक्सप्लेन करना तो बड़ी मुश्किल हो जाएगा, बहुत डिटेल में जाना पड़ेगा, लेकिन लिखा कि if testis are removed before puberty then the height of person is get increase ठीक है, अगर प्यूबर्टी से पहले, देखो अगर प्यूबर्टी के ड्यूरिंग होती है, ठीक है, प्यूबर्टी के ड्यूरिंग होती है, ठीक है, तो रोक लेता है, या प्यूबर्टी के ड्यूरिंग जो है हाइट, इन दोनों का रिलेशन है, बहुत कम ऐसा क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है, ये बाहर वाला है, बाहर वाला क्वेश्चन थोड़ा अप लेवल का है, क्योंकि लिखा है कि उसने कि बिफोर क्या होता है, ठीक है, तो बिफोर जो है वो अगर प्यूबर्टी से पहले कर ली तो इंक्रीज होती है, लेकिन कुछ हद तक ऐसे रिसर्च में पाया गया कि प्यूबर्टी के दौरान जो है प्यूबर्टी के बाद तो जो है वो घट जाती है, ठीक है, तो इसलिए जो है ये है, अब फिजियोलॉजी तो इसको समझाने के लिए बहुत टाइम लग जाएगा, इतना समय है नहीं, ठीक है, या तो अब अब जैसे अगर इस ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप एक काम कर सकते हो, या तो उनको एज it is याद रख सकते हो कि भाई ये फिनोमिना है, इसको मैं याद रख लूं, ठीक है, या फिर आप जाके फिर अपनी यूजी वाली जो है वो किताबों से जाके पढ़ सकते हैं। अब लिखा कि रक्तज व्याधि की चिकित्सा विधि शोणित अध्याय में तीनों चीजें करने के लिए बताई है, ये तो बहुत कॉमन सी बात है। अब लिखा कि वाग्भटाचार्य ने इस जातादि प्रकृति, ठीक है, ये छह चरक ने जो है इंद्रिय स्थान में वर्णन किया है इन प्रकृतियों का, ठीक है, उनमें से जो है वो सात प्रकृतियां जातज प्रकृतियां इनको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, ये जो जातज प्रकृतियां है या जातादि प्रकृति, क्योंकि इसमें सबसे पहले जाति का वर्णन किया गया है, तो उसमें बल अनुपात ने जो है वो वाग्भट ने जो है वो सात मानी है, जिसमें से बल अनुपात ने उसने जो है वो जोड़ दिया है, तो आंसर जो है वो बलानुपात नहीं चल जाएगा। जाति पर सत्ता, कुल पर सत्ता, काल अनुपात, ये सब आपको पता है, ये इंद्रिय स्थान से संहिता पढ़ते तो तब चीजें आती है। अब ये ट्वेल्थ का क्वेश्चन है कि major percentage of glomerular filtrate is absorb in PCT में होता है 65% तक, ये सबसे ज्यादा, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट है, वो जो है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है जो 65% सबसे ज्यादा पीसीटी में होता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, अब इसमें कोई फिजियोलॉजी समझाने की जरूरत नहीं है, हम लोगों ने ट्वेल्थ क्लास से हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। अब जैसे नेक्स्ट डेफिनेशन है, ठीक है, यूरिन विद कंसिस्टेंटली लगातार लो स्पेसिफिक ग्रेविटी, ऐसी कंडीशन जिसमें जो है वो यूरिन जो है वो लगातार जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी जो उसकी है वो अगर लो रहे, अगर लो रहेगी तो उस कंडीशन को बोलेंगे हाइपोस्टे हाइपोस्टेन्यूरिया, ठीक है, हाइपोस्टेन्यूरिया, मैं हाइपोस्ट्यूरिया बोलता हूं इसको याद रखने के लिए कि भाई लगातार जो है वो जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है उसकी जो वो कम है, लगातार स्पेसिफिक ग्रेविटी कम रहेगी उस कंडीशन को ये बोलेंगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है वो है हाइपोवोल्यूमिया। हाइपोवोल्यूमिया क्या होता है? एक कंडीशन होती है जिसमें liquid portion of blood is too low, ठीक है, liquid portion of blood is too low, blood plasma का जो लिक्विड जो पोर्शन होता है वो बहुत कम होता है, इसको बोलेंगे हाइपोवोलेमिया। ये डेफिनेशन है, आप इनको ना गूगल करके भी जो है वो सर्च कर सकते हो, बहुत कॉमन होती है। कम से कम मॉडर्न उतना ही पढ़ना चाहिए जितना गाइडों में दिया है, उसी से रिलेटेड चीजें आप जो है या तो आपकी प्रीवियस नॉलेज से आपका आंसर निकलेगा। अगर आपकी प्रीवियस नॉलेज काम नहीं आ रही है तो फिर जितना गाइड में दिया गया है, ठीक है, हम लोग ऐसा बोलते हैं कि जितना गाइड में दिया है आप उतना जो है वो याद कर ले, वही आपके लिए जो है वो काफी है। वैसे ये है कि जितने इसमें है, जितने इतने जितने इसमें एमसीक्यू है, अगर उतना ही जो है आप याद कर ले तो वो भी आपके लिए काफी रहेगा, ठीक है। तो ऐसे ही करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं अब उसके बाद हम लोग सामान्य पित्त का प्राकृत रस है, ठीक है। तो चरक, अब देखो ब्रैकेट में चरक लिख दिया ना तो कटु, अगर तिक्त कटु और तिक्त आ जाता तो सारंगधर, सारंगधर ने माना भाई कटु और तिक्त, विदग्ध होने पे अमल होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन और भी आसान है, हम लोग तो त्वचा की एक टेबल बनाते हैं जब हम पढ़ा रहे होते हैं सिलेबस को। चरक अनुसार तृतीय व सुश्रुत अनुसार चतुर्थ त्वचा में जो है वो वर्णित व्याधि है। तो हम तो पहले चरक अनुसार हम हम बोलते तृतीय, क्योंकि उन्होंने नाम नहीं दिया है त्वचा का, तो तृतीय मतलब तीसरी, तीसरी मतलब तीसरी क्लास, हम लोग ऐसे बोलते हैं तीसरी क्लास, तो यही है। ये जो है तृतीय, सुश्रुत अनुसार चतुर्थ त्वचा भी जो है उसमें भी जो है क्लास रोग होना लिखा है, तो हमारा आंसर लग जाएगा तुरंत, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला देखो, ये जो है एक अष्टांग अष्टांग संग्रह से आंसर निकलता है ये मनोविबोधन, मनोरथ से तो वाग्भट से ही, और मनोधार को कर्मों को प्राणवायु, उदान वायु, समान वायु, ठीक है, प्राणवायु, उदान वायु, समान वायु, इनके कर्मों से कर्म से लगाना है, ठीक है। जो ये कर्म दिए गए हैं इनके कर्म से जो है वो लगाना है, तो लगा देते हैं। देखो क्या कह रहे हैं, सबसे पहले जो है वो मनोरथ, मनोरथ हम लोगों ने पढ़ा हुआ जैसे सेकंड नंबर पे है साधक पित्त का जो है कर, मनोरथ सिद्ध करना। तो क्वेश्चन हमारा लिख रहे हैं सेकंड वाला जो है, सेकंड नंबर पे मनोरथ वाला जो वो फोर्थ में है, तो दो ऐसे ऑप्शन है, ठीक है, जिनका दो भी सेम है, तो यानी इन दो में से आंसर लगेगा। मनोविबोधन उदान वायु का कर्म है, ठीक है, और जो है मनोरथ साधक पित्त का कर्म है। मनोधारण अष्टांग संग्रह के अनुसार प्राणवायु दिया गया, तो पहला आंसर लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कफ दोष का काल। अब देखो, दिन को बांटो या रात को बांटो या खाने को बांटो या आयु को बांटो, उसका फॉर्मूला एक ही बताया वाग्भट ने भी, सब लोगों ने। तो मैं वाग्भट का आपको बता देता हूं, जो वाग्भट ने जो है वो कहाँ दिया है, अष्टांग जो है हृदय ने दिया है, उसको मैं आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन कर देता हूँ, ठीक है। तो क्या कहा है कि दिन हो, दिन जैसे हमने बांट लिया पूर्वाहन, मध्याह्न और अपराह्न, ठीक है। रात हो, रात में जैसे परदोष, परदोष सायकाल को बोलते हैं, ठीक है, परदोष, मध्यरात्रि और प्रत्यूष। खाने का हिस्सा हो, जैसे भुक्त है, अभी अभी खाया आपने, जीर्यति आपका पाचन काल चल रहा है, जीर्णे, जीर्णे अर्थात भोजन जीर्ण हो चुका है, या फिर ले लो आयु, ठीक है, आयु वही स्टार्टिंग से बालावस्था सबसे पहले लिखेंगे हम लोग, ठीक है, बालावस्था लिखेंगे, बालावस्था। चलो आयु का पहले पहले क्वेश्चन सोल्व कर लेते हैं, नहीं तो आयु में भी ऐसे ही है। अब बालावस्था लिखो, मध्य बालावस्था के बाद आप जो है मध्यम मध्यम आयु और वृद्ध आयु, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो। तो उनमें किस दोष की प्रधानता रहती है, तो ये तो नियम है, हम लोग पहले भी पढ़ के आते हैं। इसको बोलेंगे कफ। तो सबसे पहले पूर्वाहन में कफ, मध्याह्न में पित्त और अपराह्न में वात। ऐसे ही प्रदोष में कफ, पित्त, वात, ठीक है, ये भी कफ पित्त वात है। और यही सीरीज रहेगी, खाना खाते ही कफ बढ़ता है, पाचन काल में पित्त बढ़ता है, जब पच जाता है तो वात बढ़ता है। यही क्वेश्चन है हमारा, यही क्वेश्चन पूछा गया है। आप इस टेबल को नोट डाउन कर सकते हो, इस टेबल को याद कर सकते हो, बिल्कुल सेम टू सेम है सब चीजें, ठीक है। तो देखते हैं, तो कफ दोष का काल है। अब देखो कफ दोष का काल है, किसमें कफ दोष का काल है, पहली वाली अवस्था में है, ठीक है। पहली वाली अवस्था ना तो मध्यान्ह है, पूर्वाह्न मध्यान्ह अपराह्न में, पूर्वाह्न में होता तो कफ होता, अपराह्न भी नहीं है, ठीक है, तो पूर्वाह्न में आएगा। अब रात्रि की प्रथम अवस्था सायकाल प्रदोष है, तो यही आंसर लग जाएगा। अब लिखा उत्तम प्रकृति, एक श्रेष्ठ प्रकृति, एक उत्तम प्रकृति, तो उत्तम प्रकृति तो कफ है, श्रेष्ठ प्रकृति पूछा जाता तो हम सम प्रकृति बताते, ठीक है। अब अस्थि की वृद्धि में चिकित्सा है, देखो अस्थि की वृद्धि है तो वात बढ़ाना पड़ेगा, तो लंघन करना पड़ेगा, कॉमन सेंस से आंसर लग जाएगा। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो बहुत आसानी से आंसर निकलते हैं, ठीक है। मतलब अब देखो, अब इसमें है द्वंद्व, ये निंदनीय मानी गई है, ठीक है, ये निंदनीय मानी गई है, निंदनीय प्रकृति है।
ठीक है, ये जो है वो निंदनीय मानी गई है कि निंदनीय जो है ये प्रकृति। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वाला जो है वाटर हैमर पल्स फाउंटेन। अब देखो ये ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, हम लोग ट्वेल्थ में जब पढ़ते हैं तो ये भी पढ़ते हैं वाटर हैमर पल्स फाउंटेन। ये सिर्फ और सिर्फ रिजर्जिटेशन में मिलती है, एरोटिक रिजर्जिटेशन इसमें फील होती है वाटर हैमर पल्स फाउंटेन। देखो ये आपकी प्रीवियस नॉलेज से है, अब इसको एक्सप्लेन करना या फिजियोलॉजी करना ये तो वही बात हो गई ना, फिर पीजी के लिए नहीं हम फिजियोलॉजी के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। पित्त और आर्तव दोनों आग्नेय होते हैं, ओज तो सोम में होता है, तो आंसर डी लग जाएगा, आग्नेयम क्या है। अब देखो सुश्रुत, सुश्रुत स्वेद व स्रोतों का मूल स्थान पूछ रहे हैं, तो सीधी सी बात है कि सुश्रुत ने स्वेद व स्रोतस माने ही नहीं है भाई। सुश्रुत स्वेद व स्रोतस का वर्णन क्यों करेंगे? सुश्रुत ने तो स्वेद व स्रोतस वर्णन ही नहीं किया है कि है ही नहीं स्वेद व स्रोतस। ये तो चरक ने माने स्वेद व स्रोतसों का वर्णन तो चरक ने किया, सुश्रुत ने तो किया ही नहीं, अस्थि स्वेद मज्जा इनका वर्णन ही नहीं किया। अब 37 नंबर क्वेश्चन मुझे लगता है कि हर प्रिपरेशन वालों को ये याद रहता है, विदग्धा जीर्ण किसके कारण रहता है, विदग्धा जीर्ण पित्त के कारण रहता है, वात दोष के कारण जो है वो विष्टब्धा जीर्ण कफ दोष के कारण आमज, ये सब लोगों को याद रहता है। अब देखो ये बात जो है मज्जा वात दोष का स्थान है, ये बात किसने कही? अब इससे पहले मैं आपको बता के आया था कि देखो मुख्य स्थान तो पक, वात का पक्वाशय ही माना काश्यप ने, लेकिन अस्थि मज्जा को भी जो है वो क्या किया है, स्थान दिया कि अस्थि मज्जा भी वात का स्थान होगा, ठीक है। उसके बाद भाव प्रकाश के अनुसार जो है वो क्या है, रक्त धातु की उपधातु है। भाव प्रकाश के अनुसार जो है वो रक्त धातु की उपधातु क्या है, ठीक है। देखो दो चीजें हैं, स्तन्य और आर्तव। ये आचार्य चरक जो है रस ही की उपधातु मानते हैं, लेकिन जो है रक्त धातु की उपधातु भाव प्रकाश जो है वो किसको मानते हैं, भाव प्रकाश और योग रत्नाकर रज को मानते हैं। वो कहते हैं कि भाई जो रज है वो जो है वो क्या है, रक्त धातु की उपधातु है, ठीक है, न कि वो किसकी है, जो चरक मानते हैं रस की। चरक तो मानते हैं स्तन्य और रज, वो रस की जो है वो उपधातु है आचार्य चरक के अनुसार। लेकिन भाव प्रकाश जो है, अब टेबल देखोगे, टेबल हम लोगों ने बनाई हुई है, हम लोग यूजी में पढ़ाते हैं, तो टेबल में चरक और भाव प्रकाश का मतलब आमने सामने लिखा होता है, ठीक है। तो भाव प्रकाश ने तो जो है इसको किसकी माना है, रक्त की उपधातु माना है। अवस्था पाक में उत्पन्न दोषों को कहते हैं, प्रसाद भूत दोष है वो, उसमें जो दोष उत्पन्न होते हैं पहले प्रसाद भूत है, ठीक है, उसी से फिर आगे चलता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन अब इसमें डिटेल एनालिसिस नहीं कर सकते, ठीक है, इसमें क्या डिटेल एनालिसिस करें? अब वो डायरेक्ट सीधा सा आंसर है। अगर सीधा आंसर नहीं होता तो फिर हम करते, फिर हम सोचते उसके बारे में कि क्या है क्या नहीं। अब देखो कि नॉर्मल जो है वैल्यू दी गई है कि भाई normal protein level of C S F, तो ये डायरेक्ट जो है वैल्यू है, इसमें तो हम कुछ कर नहीं सकते, तो 15 से 45 एम जी पर डी एल। अब ये वैल्यू देखो पैथोलॉजिकल ज्यादा आती है, पैथोलॉजिकल वाली जो पैथोलॉजी में जो वैल्यू दी गई है गोविंद पारिक में दी गई होगी, ठीक है, वो वो कैसे याद होंगी? जब भी आप ओपीडी में बैठते हो, जो इंटर्न वालों के लिए है, जब भी आप ओपीडी में बैठते हो तो उसमें सामने लिखी हुई होती है, ठीक है, जो लिखी हुई होती है तो वहां से आप बार बार रिवीजन करें। मान लो आपके पास एक दिन की एक रिपोर्ट तो आती होगी, ठीक है, जब एक दिन की एक रिपोर्ट आए जो है वो वो बस आपके लिए जो है उतनी ही बहुत होती है, ठीक है। अब हमारे लिए इससे दूसरा क्वेश्चन क्या निकल सकता है कि ये तो प्रोटीन लेवल पूछ रखा है, इसमें प्रोटीन लेवल की बजाय हम ये पूछे कि इसका वॉल्यूम कितना होता है, तो इसका वॉल्यूम जो है वो 100 से लेके 200 एम एल तक जो है होता है, ठीक है, 200 एम एल तक होता है, ठीक है, ये जो है। और प्रोडक्शन कितना होता है, वो होता है 20 M L per hour, 20 M L per hour. ये दो क्वेश्चन इसके रिलेटेड है जो हम याद रख लेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, पित्त अवभासता मंद उष्मता पित्त की इस अवस्था का लक्षण है, ठीक है। तो मैं पूरा श्लोक आपको बता देता हूं। जब दोषों का संचय होता है तो अब पहली बात तो ये संचय का है, अब मैं पूरा श्लोक बता देता हूं आपको। तो ये श्लोक है सुश्रुत सूत्र 21, ठीक है, आपको याद रहेगा, सुश्रुत सूत्र 21, ठीक है। सुश्रुत सूत्र 21 में क्या कहा, स्तब्ध पूर्ण कोष्ठता, ठीक है, तो पहला तो यही है स्तब्ध पूर्ण कोष्ठता, ठीक है, स्तब्ध पूर्ण कोष्ठता किसका संचय हुआ, ये वात का। फिर दूसरा पित्त अवभासता मंद उष्णता, पित्त का संचय, आंसर लग गया हमारा, ठीक है। उसके बाद क्या है नेक्स्ट वाला, क्योंकि कफ का संचय भी हम याद कर लेते हैं, इसीलिए तो हम पढ़ रहे हैं, नहीं तो हम एक चीज देख के हम आगे चले जाते। तो अब हम दूसरे ने देखेंगे कि क्या है। तो लिखा कि उसके बाद गौरवम आलस्य, चाहे अंगता गौरवम आलस्य, ठीक है, अंगा नाम, अंगा नाम गौरवम आलस्य, ठीक है, चाहे अंगा नाम लिख ले तो आगे अंगा नाम लिख लो, अंगा नाम गौरवम आलस्य, ये जो है वो कफ के संचय का लक्षण है, ठीक है। सुश्रुत सूत्र इक्कीस में आया है तो याद हो गया। अब ये क्वेश्चन हम पहले भी कर रहे हैं, अभी जब हम डिस्क्रिप्शन कर रहे थे, सुश्रुत ने धातु सारता का वर्णन इस धातु के सारता लक्षण से आरंभ किया है। देखो सुश्रुत ने धातु सारता, अब देखो सार हम पढ़ रहे थे, ठीक है, सबने अष्ट सारों का वर्णन किया, काश्यप ने नौ सारों का वर्णन किया। तो मैंने आपको बताया था कि क्या पूर्व पूर्व वाले की आयु बढ़ती रहती है, तो इसलिए हमने मेद आंसर लगाया। तो सबसे पहले शुरू किससे किया? सत्व से। अब ये ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, total number of chromosome somatic cell, सीधी सी बात है, सोमैटिक सेल में भाई जितने होते हैं ह्यूमन बॉडी में एक सेल में, वही ये सोमैटिक सेल में क्रोमोसोम की जो संख्या है वो कितनी है, तो आंसर लग जाएगा 46 होती है भाई। ठीक है, लिखा कि इसमें हाफ हो जाते हैं, ऐसी कौन सी है, तो ये तो सेल डिवीजन होगी तब हाफ हो जाएँगे। ठीक है, सेल डिवीजन होगी, कौन सी सेल डिवीजन होगी, तो सेल डिवीजन होगी मियोसिस, मियोसिस में आधे हो जाते हैं। ठीक है, in following type of cell division in the number of chromosome is half. तो ये तो आपको पता ही ना, ट्वेल्थ के क्वेश्चन है, तो ट्वेल्थ के क्वेश्चन तो हम लोग ऐसे ही देख के चल जाते हैं। चलो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। ठीक है, उसके बाद हम जो है नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पढ़ लेते हैं क्या है। ठीक है, तो मज्जासार व्यक्ति का लक्षण क्या है। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है, मज्जासार जो व्यक्ति है, ठीक है, मज्जासार जो व्यक्ति है उसका लक्षण क्या है, मज्जासार व्यक्ति का लक्षण क्या है। ठीक है, तो देखो मज्जासार व्यक्ति का लक्षण क्या लिखा है, मज्जासार व्यक्ति का लक्षण लिखते हुए कहा है, लिखा है स्थूल दीर्घ वृत्त संधि। ठीक है, तो सीधा सा सिंपल सा मज्जासार, अगर आपने पढ़ा हो सार वाली जो है, तो मज्जासार जो व्यक्ति है उसका जो लक्षण जो दिया गया है वो है स्थूल दीर्घ वृत्त संधि। ठीक है, चरक से आंसर लग जाता है, वो बस सार है, अष्ट सारों का वर्णन जैसे कि शुक्र सार में दिया गया है, क्षीर पूर्ण लोच नहीं ऐसे करके, तो ये भी फेमस सा है थोड़ा सा, तो इसको आप याद रख सकते हो। निम्न में से पित्त शामक रस नहीं है। अब ये तो फर्स्ट ईयर वाली बात होगी, इसको क्या एक्सप्लेन करेंगे बताओ। <laughs> पित्त शामक रस नहीं है यानी पित्त प्रकोपक है, मधुर कसाय और तिक्त, ये पित्त शामक होते हैं, तो बच गया कौन सा, एक ही बचा। अब इसके बाद एक ही बचा है, ठीक है, तो वही इसमें जो आंसर लग जाएगा। अब इसके बाद ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसके बाद जो है ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ओज छह। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आता भी है जनरली। लिखा कि स्तब्ध गुरु गात्रता ओज की किस विकृति का लक्षण है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार आता है ये क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ ज्यादा मतलब साइंस लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तीन प्रकार के ओज छह बताए हैं जो नीचे लिखे हैं। दोष संचय तो कुछ लक्षण होता नहीं है, ठीक है, दोष संचय तो कुछ लक्षण होता नहीं है। ओज छह में बल मूर्छा ये वाले लक्षण दिए गए हैं, अगर आप सोचोगे थोड़ा सा, तो ये ओज व्यापद यानी ओज व्यापन्न का लक्षण है, ठीक है। विसरंश में संधि संरक्षण और ये वाले लक्षण दिए हुए हैं। तो वो हमारे जो है कॉमन, थोड़ी सी कॉमन सेंस लगानी आपको। ये ये मैं उनके लिए है जिन्होंने एक बार रिवीजन किया हुआ बुक, उनके लिए नहीं है जिन्होंने एक बार देखा भी नहीं है, ठीक है। उनके लिए तो फिर वो आंसर वो पकड़ ही नहीं पाएँगे जो मैं चीज बोल रहा हूँ, उनके लिए तो फिर पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए ये उनके लिए जो एक बार पढ़ चुके हैं और उनको जल्दी से अपना रिवीजन करना है और जो साइड वाली चीजें हैं वो देखनी है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन जो टिपिकल ट्वेल्थ क्वेश्चन है, ठीक है, कि सोडियम पोटेशियम जो है वो पंप किसका एग्जांपल है। तो सीधी सी बात है, ये प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म है एक सेल मेम्ब्रेन से चीजें अंदर और बाहर जाने का। सोडियम पोटेशियम पंप है एग्जांपल। अब लिखा next function of endoplasmic reticulum. ये ट्वेल्थ की क्लास में सेल फिजियोलॉजी जब पढ़ाई जाती है या सेल के बारे में पढ़ाया जाता तब जरा जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है भाई, प्रोटीन की सिंथेसिस करता है। Normal amount of faecal matter per day 100 से 200 ग्राम, ठीक है। अब ये वाला नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो कि ये ये जो है ये क्वेश्चन जो आप देख रहे हो ये है अष्टांग हृदय, सॉरी अष्टांग संग्रह का एक श्लोक है, मैं आपको बता देता हूँ। अष्टांग संग्रह, ठीक है, शारीर स्थान छह बटे seventy six, six by seventy six का एक श्लोक है। बिसा नाम इव सूक्ष्म दूरम विपरिसरतानि, विष यानी कमल में जो नालिकाएँ होती है जो कमल के अंदर, ठीक है, विष का मतलब होता है कमल की जो डंठल होती है उसके अंदर जो वाहिनी होती है सूक्ष्म और वो दूर तक लताओं की तरह फैली हुई होती है, ऐसी हमारे शरीर में स्रोतस होती है, ये स्रोतस के लिए कहा गया है। इसका समावेश सूक्ष्म स्रोतसों में किया। अब देखो ये तो स्रोतस के पर्याय लिख देते हैं आचार्य चरक, ये स्रोतस के पर्याय है, बचता है ये आंसर बी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन सही है या नहीं है इस पे भी क्वेश्चन मार्क है कि भाई किस किस आचार्य के अनुसार पूछ रहा है, तो जाके चेक किया जाए कि किस आचार्य के शुरू पूछ रखा। तो ऐसे क्वेश्चन जो गाइड में केवल उसी गाइड में और किसी में नहीं हो और आपको मिल भी नहीं हो, उसके लिए ज्यादा आपको भागदौड़ नहीं करनी है, ठीक है। तो आप उसको क्वेश्चन मार्क लगा के जो आंसर है वो पढ़ के छोड़ दो, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो क्या है, विरुद्ध आहार की स्रोतोदुष्टि का हेतु क्या है, ठीक है। विरुद्ध आहार जो है उसकी स्रोतोदुष्टि का क्या हेतु है, ठीक है। तो विरुद्ध आहार देखो ये जो स्रोतोदुष्टि वाले जितने भी है ना, जितने भी स्रोतोदुष्टि आचार्य चरक ने जो श्लोक बताए हैं, तो उसका लास्ट वाला पोर्शन उठा के क्वेश्चन पूछता है। अब ये भी जो है वो लास्ट वाला क्वेश्चन उठाया है। इसका पूरा श्लोक अगर मैं आपको बताऊं, ठीक है, सुन लोगे तो अच्छा रहेगा, लिखने में तो फिर मुझे बहुत लिखना पड़ेगा। उत्पेशाद अभिसंदात अभिघातात परपीड़नात् मज्जा वहानी दुष्यंती विरुद्धा नाम च सेवनाथ। ठीक है तो मैंने लास्ट वाला है, इन्होंने लास्ट वाली लाइन उठाई है, विरुद्धानाम च सेवनाथ। ठीक है तो ये किसका हुआ? तो आंसर अभी मैंने श्लोक बोल दिया, उत्पेशाद अभिघात अभिसंदात अभिघातात परपीड़नाथ मज्जा वाहिनी दुष्यंती विरुद्धानाम च सेवनाथ। ठीक है तो किसका हो गया? मज्जावह का। ठीक है, किसका हो गया? मज्जावह का। ठीक है तो मज्जावह जो स्रोतस है, तो पहला आंसर तो उधर ही गया, आंसर तो लग ही गया हमारा कि भाई किसका है। अब दूसरे वाले में क्या क्या है, वही लास्ट वाली लाइन इसने उठाई या हम भी वही लास्ट वाली लाइन बताएंगे। तो रसवह में क्या है? तो रसवह में है चिंत, चिंता नाम च अति चिंतनाथ। ठीक है, चिंता नाम च अति चिंतनाथ, ये ठीक है, च अति चिंतनाथ। ठीक है, तो ये रस क्षय का लक्षण है। रक्तवह का क्या लक्षण है? रक्तवह भजता च आतप अनलो, लास्ट वाला उठा लिया हमने, चाहे आतप अनलो। ठीक है, भजता च आतप अनलो। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट वाला क्या है? ये भजता च आतप अनलो हो गया। उसके बाद मांस वह का क्या है? तो मांस व स्रोतस दृष्टि का हेतु है, वही लास्ट वाली टर्म में उठा रहे हैं हम, पूरा श्लोक नहीं उठा रहे हैं। जो क्वेश्चन पूछा जाता है भुक्ता च परसौपन दिवा, भुक्ता च सौपता दिवा, ठीक है, सौपता दिवा, ये जो है वो मांस व स्रोतस की दृष्टि का हेतु है, कारण है। पालित्य इस धातु का विकार है, पालित्य जो है वो रस धातु का विकार है। ठीक है, रस धातु का विकार है पालित्य। और क्या क्या हो सकता है जो इंपॉर्टेंट है रस धातु में, तो मैं वो आपको बता देता हूं। देखो जो आपको याद रखना चाहिए, एक तो पांडु, पांडु भी रस धातुगत विकार है। एक कैलव्य जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ज्वर, ये जो है रस धातु के विकार है। केस तो कोई धातु है ही नहीं, तो इसका तो हो ही नहीं सकता। तो अब आ गया अस्थि। अस्थि धातुगत विकारों में क्या है? केस, समश्रु, नख। ठीक है, केस सम, केस लोम नख समश्रु दोष। ठीक है, केस, ठीक है, श्लोक में तो मैंने ये थोड़ा अपोजिट लिख दिया है, मैं इसको अगर सही करूं तो जो श्लोक की टर्म है वैसे लिखूं तो केस लोम नख समश्रु, ठीक है, दोष, ये जो है अस्थि धातु के जो है विकार है, अस्थि धातुगत विकार है, अस्थि की दृष्टि होती है तब ये मज्जा धातुगत। इसमें तीन इंपॉर्टेंट है, एक तो रुक परमनाम, ठीक है, परमनाम जो उंगलियों के पर्व है उनमें रुजा होना पहला। दूसरा अरुंसी, ठीक है, अरुंसी, अरुंसी यानी फोड़े फुंसी कहाँ पे? स्थूल मूला नाम, जो मोटी संधि है उनके मूल पे और उनसी फोड़े फुंसी हो जाएँगे, ठीक है। तो ये जो है मज्जा की दृष्टि से जो लक्षण होते हैं वो यहाँ दिए गए हैं। उसके बाद सारंगधर अनुसार कुष्ठ होने वाली त्वचा की जो है जाड़ी होती है, जाड़ी नहीं वो मोटाई पूछना चाह रहा है कि क्या होती है, ठीक है। तो उस सारंगधर के अनुसार जो है कुष्ठ, कुष्ठ वाली जो है सारंगधर ने जो है वो मानी है सर्व कुष्ठ उद्भवा, एक टर्म दी है सारंगधर ने, सर्व कुष्ठ उद्भवा। ये किसके लिए कहा है सारंगधर ने सर्व कुष्ठ उद्भवा? ये वेदनी के लिए कहा है। वेदनी पांचवी है तो वन सॉरी हाँ वन बाई फिफ्थ जो है इसकी बिरी की मोटाई हो जाएगी, वन बाई फिफ्थ बिरी इसकी त्वचा की मोटाई हो जाती है, ठीक है। उसके बाद बहुत कॉमन क्वेश्चन, वात शोणित व्याधि का स्थानाश्रय इस स्थल पर होता है। अब देखो हस्त और पाद दोनों दे रखा है, ठीक है। कई जगह आपको हस्त आंसर लगेगा, कई जगह पाद, लेकिन मैं तो ये कहता हूँ कि आप पहले पाद ही लगाओ, ठीक है। कई जगह अब अगर श्लोक में ये देखा जाता है फिर पहले कौन सी टर्म दी गई है, लेकिन जिन गुजोगाई ठीक है उन्होंने यही आंसर लगाया है, ठीक है, पाद आंसर लगाया है, तो इसमें तो कोई दूसरी चीज और बताने की है नहीं। उसके बाद फिर नेक्स्ट देखिए, मांस धातु का मुख्य कर्म क्या है, ठीक है। तो मांस धातु का ये कर्म जो है वो वाग्भट ने बताए हैं, ठीक है, और भाव प्रकाश ने भी बताए हैं। तो भाव प्रकाश तो हम इतना ज्यादा मानते नहीं है, तो वाग्भट वाला क्योंकि वहीं आ गया तो आगे जाने की जरूरत नहीं। मांस धातु का मुख्य कर्म क्या है, तो मांस धातु का मुख्य कर्म लेपन है, ठीक है, वाग्भट में कर्मों के अनुसार। अब जीवनम किसका है, ठीक है, तो रक्त का है, रक्त ही जीवन है याद रखने के लिए। परिणन किसका है, ये रस का है। धारण किसका है, ये अस्थि का है, ठीक है। मज्जा छह का लक्षण, अब ये छह मैंने सारे बताए थे, ठीक है। मज्जा छह का लक्षण है, ठीक है, मज्जा छह का लक्षण है। अगर आप देखोगे तो सिरियंते इव च अस्थाने, ठीक है, मज्जा छह का जो लक्षण है वो है सिरियंते इव च अस्थिने, कि हड्डियाँ जो है अगर वो गिर रही हैं तो ये मज्जा छह का लक्षण है। और क्या है, संधि शून्यता, ये लक्षण संधि शून्यता मेद छह का लक्षण है जो सुश्रुत ने बताया, ठीक है, सुश्रुत ने बताया संधि शून्यता मेद छह का लक्षण है। अब ये जरूरी नहीं आपको ये याद रखना है सुश्रुत, ये तो मैं आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बताऊँ, वैसे भी संधि शून्यता मेद छह के लक्षण में ही आती है। अस्थि निस्तोद, अस्थि निस्तोद ये वाग्भट का लक्षण है अस्थि धातु छह का, ठीक है, ये वाग्भट का लक्षण है अस्थि धातु क्षय का। श्रियंते इव चस्थानी, ये तो हो ही गया मज्जा क्षय का लक्षण। ठीक है, और क्या है इसमें, इस वाले श्लोक में परतत्वात रोगाणी, परतत्वात रोगाणी, ठीक है, परतत्वात रोगाणी, ठीक है। संधि स्फुटन किसका लक्षण है? संधि स्फुटनम, ये आचार्य चरक ने मेद धातु क्षय का लक्षण बताया। मेद धातु क्षय का लक्षण आचार्य चरक ने बताया। ठीक है, अब कह रहे कि संधि स्फुटनम वाग्भट के अनुसार किसका लक्षण है, तो, तो गलती हो गई है, तो मैं सारी चीजें वाग्भट वाली आपको बता ही दिया, वाग्भट में तो है ही नहीं, तो ये क्वेश्चन गलत है। इसका आंसर आएगा, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा सिक्सटी का कि भाई मेद धातु। ठीक है, चरक ने मेद धातु में ये लक्षण बताया, संधि नाम स्फुटनम। ठीक है, तो क्वेश्चन कॉमन है, इसमें कुछ ऐसी मतलब लॉजिकल नहीं है, कोई बहुत सारी चीजें जैसे ऊपर जो बताने का आया है हमने डिटेल बताई है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो जरा, प्राणवायु का कर्म है। ठीक है, प्राणवायु का कर्म है। अब सीधी सी बात है, हम लोग जितने भी प्राणवायु के कर्म पढ़े हैं, जैसे कि मान लो अष्टांग हृदय में ही पढ़ा, स्थीवन छौतु उद्गार निश्वासात अन्न प्रवेशात। ठीक है, तो आंसर तो लग ही गया वाग्भट से, या सुश्रुत निदान से लगा लो, सो अन्न प्रवेश्यत अन्न, ठीक है, सो अन्न प्रवेश्यत अंत, ऐसा करके सुश्रुत निदान एक में प्राणवायु के कर्म में बताया गया। तो सीधी सी बात है, ये आंसर लग गया। अब दूसरे वाला क्या है, वाक प्रवृत्ति। अब ये तो सब लोगों को पता होगा, बोलने का कर्म तो उदान वायु करती है। अब दूसरा, दूसरा क्या है, योने च शुक्र प्रतिपाद। ठीक है, अब नेक्स्ट जो है वो क्या है, योने च, च शुक्र प्रतिपादनी। ठीक है, ये लक्षण बताया है अष्टांग संग्रह का ये लक्षण है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो है, in following type of cell division centriole is not function. ठीक है, तो इन, इनमें अब पहली ही लाइन में हमारा आंसर है following type of cell division. मुझे लगता है कि न्यूरॉन्स, अगर एडल्ट न्यूरॉन्स है उनकी सेल डिवीजन होती ही नहीं है, तो सेंट्रियोल सेल डिवीजन में काम आता है, सेल डिवीजन में काम आता है ये, तो सेल डिवीजन में काम आया तो न्यूरॉन्स की कहाँ हुई, हुई नहीं।
सेल डिवीजन, तो आंसर न्यूरॉन लग गया। तो थोड़ा सा आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी आपकी प्रीवियस नॉलेज जो आप लोग पढ़े हो थोड़ा सा काम आएगा। देखो ये तो है नहीं कि आप बिल्कुल स्टार्टिंग से फिजियोलॉजी उठा के पढ़ पाओगे, ठीक है, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो, तो वो तो होगा नहीं। तो थोड़ी सी भी अगर प्रीवियस नॉलेज है आपकी तो बढ़िया से आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो क्या है, धी धृति स्मृति मनोविवादा मनोबोधनादि कार्य। देखो मनोबोधन वाला हमने पढ़ा था, ठीक है, तो ये अष्टांग संग्रह ने उदान वायु का क्रम बताया है, वहां भी हम पढ़ के आए थे, इधर भी पढ़ के आए। त्वक प्रकाश ने, ठीक है, वो अष्टांग संग्रह का मत है, वो ये वाला ही मनोविबोधन ही आपसे बार बार पूछेगा, ठीक है, अष्टांग संग्रह का मत है ये। अब क्या बताया है कि त्वक है प्रकाशन का कर्म है, त्वचा, अब ये फर्स्ट ईयर वाला भी बता देगा कि किस कौन सा पित्त जो है वो त्वचा में रहता है, वो प्रकाशित करता है, ठीक है, तो भ्राजक पित्त आंसर इसका आ जाएगा। अब लिखा physiologically decrease RBC in the pregnancy due to increase ECF volume causing hemodilution, okay ठीक है, इंक्रीज एस्ट्रोजन और एल्डोस्टेरोन को, एल्डोस्टेरोन कोजेज फ्लूइड रिटेंशन, ठीक है, estrogen inhibited production of erythropoietin, बिल्कुल ऑल ऑफ द आंसर लग जाएगा। अब शुक्र शोणित संयोग से उत्पन्न दोषों को कहते हैं, ये तो प्राकृत दोष है, प्राकृत दोष बोल दो इनको, ठीक है, 66 का ये आ जाएगा। अब लिखा भगंदर व्याधि इस त्वचा के आश्रय होते हैं, ठीक है, सबसे आसान क्वेश्चन है, ठीक है, भगंदर किसमें होता है, मांस, मांस जरा सबसे लास्ट वाली है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन पे भी है कि अपर ओज संबंधित सही पर्याय, वो ये नहीं चुन रहा कि ये क्या ये इसके लिए बताया अर्धांजलि, हाँ ठीक है, श्लेषम परमाणु शुद्ध श्लेष्मा को ओज ही बोला है, वो जो शुद्ध श्लेष्मा को ओज बोला वो अपर ही ओज है, पर ओज तो हो नहीं सकता, तो दो मिल गए हमारे आंसर, तो डी आंसर हमारा चला गया। नियरेस्ट आंसर हमको चूज करना होता है। ऐसे ही आपको क्वेश्चन सोल्व करने की प्रैक्टिस करनी होगी, ठीक है। अभी देखो अभिघात किस स्रोतस दुष्टि का हेतु है, हमने अभी पढ़ा मज्जा व स्रोतस दुष्टि उत्पेशाद अभिसंदात अभिघातात, तो हमारा आंसर लग गया अभिघात, मज्जा व स्रोतस दुष्टि का हेतु है भाई। पढ़ा पूरा श्लोक हमने, उत्पेशाद अभिसंदात अभिघातात परपीड़नात् मज्जा वहानी दुष्यंती विरुद्धानाम च सेवनात्, ठीक है। अगर नहीं लिख रहा तो लिख देता हूं मैं, ठीक है। उत्पेशाद, ठीक, कुचल जाने से, अभिसंदात, अभिसंदात, अभिघातात, अभिघातात, परपीड़नात्, परपीड़नात्, ये पे ही है, परपीड़नात्, ठीक है, मज्जा वाहनी दुष्यंती, मज्जा वाहनी दुष्यंती विरुद्धानाम विरुद्धानाम च सेवनात्, विरुद्धानाम च सेवनात्। ठीक है, तो आंसर लग गया हमारा अभिघात वाला। मेद धातु क्षय का लक्षण है सुश्रुत। ठीक है, मेद धातु क्षय का लक्षण है सुश्रुत के अनुसार। मेद धातु क्षय का क्या लक्षण है? अभी पूरी डिटेल में मैंने सब बताया था कि मेद धातु क्षय में क्या होता। मेद धातु अगर चली गई तो सुश्रुत क्या करेंगे? ठीक है, संधि शून्यता, सुश्रुत ने मेद क्षय में संधि शून्यता बताई है। ठीक है, तो देखो वैसे तो अगला भी कर सकते हैं, लेकिन आज सेवेंटी करते हैं। ठीक है, हर दिन डिटेल में पूरे के पूरे जो है कहाँ से आंसर लगा है, क्या लगा है, उसके एमसीक्यू का दूसरे का क्या मतलब है, वो सब हम पढ़ेंगे। अभी प्रयास है, आगे जाके और भी अच्छा रहेगा। ठीक है, पूरी डिटेल हम लेके आएंगे हर एक एमसीक्यू की। ठीक है, जो भी लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप एम एमसीक्यू रिवीजन करना चाहते हैं, पूरी क्लास नहीं ले पा रहे हैं तो आप यूट्यूब से इसको देख लीजिए, दूसरे वालों को भी बता दीजिए। ठीक है, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, पहले GLOBAL AYURVEDA शुरू पूरी करेंगे, पूरा डिस्क्रिप्शन के साथ, पूरे एनालिसिस के साथ, क्या एमसीक्यू है, क्या आंसर लगना चाहिए, क्यों लगना चाहिए, कैसे निकालना चाहिए। उसके बाद फिर आगे जैसे जैसे टाइम चलता जाएगा आगे आगे हम लोग करते जाएंगे। ठीक है, thank you, have a nice day, मिलते हैं फिर अगले वाली वीडियो में।